हमारे Poco F4 के लिए एक काफ़ी इंटरेस्टिंग MIUI 14 का स्टेबल अपडेट आ चुका है, जो कि आपको काफ़ी पसंद आएगा और इसे हमारे मेंटेन किया गया है elite rom की तरफ से, जो कि हमारा elite rom लाइट एडिशन है। और आजकल elite rom में भी काफ़ी प्रीमियम वाले फीचर्स आने लगे हैं और ये एक पेड नहीं स्टेबल नॉर्मल फ्री वाला वर्जन है, जहाँ पे काफ़ी कुछ चीज़ें आपको इंटरेस्टिंग नज़र आती है। तो चलिए चेकआउट करते हैं कि इसमें क्या कुछ है नया और ये यूज करने लायक है या नहीं। वीडियो अच्छा लगता है लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलते रहे मेरे दोनों चैनल से। सबसे पहले आप देखोगे कि यहाँ पे अनलॉक होते ही आपको क्या नज़र आता है। इनके आइकन बिल्कुल ही राउंड रखे गए हैं, जैसे कि आपको poco में बाय डिफ़ॉल्ट ओएस पे देखने को मिलता है, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है और बहुत सारे लोगों को ये पसंद है। अदरवाइज आपको डिफरेंट चाहिए तो आप यहाँ पे आइकन चेंज कर सकते हो थीम अप्लाई करके। और हाँ, यहाँ पे आपको देखने को मिलता है जो सुपर आइकन है, जो पेड वाले, वो फ्री में काम करते हैं, जबकि एक टाइम पे नहीं आता था, लेकिन कुछ टाइम से ये ऐड होना चालू हो चुका है। तो जो भी आपको यहाँ पे पेड वाले आइकन पसंद आते हैं बस सिलेक्ट करना है और यहाँ पे अप्लाई कर देना है, आपका वर्किंग रहता है। ये मुझे सबसे बड़ा प्लस पॉइंट लगा, जो कि हमें एलीट में पहले नहीं देखने को मिलता था। इसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है विजेट सपोर्ट, जो कि ग्लोबल वाला ही यूज किया गया है और मुझे ये काफ़ी हद तक सही लगा क्योंकि काफ़ी एक क्लीन दिखाई देता है, तो ये परफेक्ट है और काफ़ी स्मूथली काम भी करता है और लोड भी काफ़ी क्विक हो जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे आप देख सकते हो शेप एंड डिजाइन मैंने चेंज कर रखा है, जो कि सही है। सेटिंग के अंदर इन करते ही आपको दिखाई देता है 14.0.2, जो कि वन डे पहले ही इसका एक अपडेट आया है, जो कि मैं आपके सामने वीडियो लेकर आया हूँ। यहाँ पे आप देखो स्टोरेज का कलर आपको डिफरेंट देखने को मिलेगा। यहाँ पे आते हैं हम, जो कि इसका डिटेल्ड एंड इन्फो है, तो आपको एंड्रॉयड 13 3 मंथ का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच और प्रीफ का स्टॉक कर्नल यहाँ पे यूज करा गया है। अगर वहीं पे अगर सिस्टम के स्टोरेज की बात करें, जो कि आज तक मैंने आपको शो नहीं किया किसी भी मोडेड रोम में, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है सेम 12.12 जीबी, जबकि स्टॉक पे आपको 12.45 या समथिंग देखने को मिलता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा लाइटर और किया गया है, जो कि सही है। बाकी यहाँ पे एनिमेशन चाइना वाला फील देता है बिल्कुल, यानी काफ़ी स्मूथ रहता है, जो कि हमेशा मुझे एलीट का स्मूथनेस पसंद आया है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिखाई देगा जो कि हमारा इसका लाइट का छोटा मोटा कस्टमाइजेशन, जहाँ पे MIUI 11 के कंट्रोल सेंटर एक्टिवेट करोगे तो उसके रो एंड कॉलम को आप कस्टमाइज कर सकते हो। ओल्ड पावर मेनू आप चाहो तो यहाँ पे ला सकते हो, जबकि ये लेटेस्ट वाला देखने को मिलता है जहाँ पे एडवांस पावर मेनू दिया गया है। तो अगर मैं इसे ऑन करता हूँ तो एक बार रिबूट करना होगा ताकि ये इफेक्ट नजर आए, जो कि मैं आपको बाद में शो करूँगा। यहाँ पे प्राइवेसी डॉट आइकन देखने को मिलेगा, charging animation, round, P I P, colour notifications वगैरह, स्क्रीनशॉट कहीं पे भी लेने का परमिशन आपको मिल जाता है। रो एंड कॉलम आप मैनेज कर सकते हो और साथ साथ यहाँ पे फोल्डर के अंदर कितने आइकन वन टाइम में नजर आने चाहिए वो कस्टमाइज कर पाओगे। और इनका जो पेड वर्जन वाला रोम आता है उनके थोड़े बहुत डिटेल्स यानी उसके लुक एंड प्रीव्यू यहाँ पे आपको दिखाई देते हैं, जहाँ पे आप चेक कर सकते हो और आइडिया लगा सकते हो कि कैसा पेड वाला रोम रहता है और क्या क्या फीचर्स रहते हैं। ऐसे मैंने एक दो पेड रोम के रिव्यू कर रखे हैं, आप चाहो तो चेक कर लेना, ठीक है।
वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन में वही सिंपल से वॉलपेपर्स के कलेक्शन मिलेंगे जो कि आपने पहले भी देख रखे हैं। बाकी आप चाहो तो अलग से डाल सकते हो, मर्जी आपकी होगी। और यहाँ पे इनका खुद का एक डिफ़ॉल्ट वॉलपेपर भी होता है। अनदर यहाँ पे आपका ऑलवेज ऑन तो प्रॉपर काम करता ही है, जिसमें कोई दिक्कत नहीं आती। और डिस्प्ले के अंदर आपका डार्क मोड वर्किंग रहेगा। और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है नए यूआई के साथ 60 और 120 का ऑप्शन जो कि वर्किंग है। ए आई इंजन भी आपका काम करता है, यहाँ पे आपका डॉल्बी भी वर्किंग रहेगा जिसमें कोई दिक्कत नहीं आती। और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है ग्रुप नोटिफिकेशन जो कि हमें यहाँ पे नॉर्मली स्टॉक में देखने को नहीं मिलता, बट यहाँ पे ऐड करा गया है। स्टेटस बार में वही कॉमन ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। और होम स्क्रीन के अंदर छोटा मोटा मॉडिफिकेशन किया गया, लेकिन हाँ काफ़ी अच्छा लगा मुझे। जैसे कि यहाँ पे आइकन में आपको है जो बैकग्राउंड कलर तो ऑप्शन मिलता ही मिलता है, जो कि ऑफिशियली हमें प्रोवाइड किया गया था। बट यहाँ पे आपको आईफोन वाला लुक देखने को मिलेगा, टैब को छोटा बड़ा कर सकते हो और यहाँ पे कुछ इस तरीके से ये चीज़ें एक्टिवेट कर सकते हो, जो कि एक टाइम पे elite rom काफ़ी हद तक स्टॉक ऑफिशियल जैसा रहता था, बट यहाँ पे जो चीज़ें ऐड करी गई है ना वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और काफ़ी हद तक स्टॉक वाले फील के साथ कुछ एडवांस फीचर्स भी आपको देखने को मिलते हैं और ये बिल्कुल ही स्मूथली काम भी करता है, जिसकी वजह से मुझे काफ़ी पसंद आया यू के कंपैरिजन में, क्योंकि यू फुल्ली ऑफिशियल टाइप का रोम है जो कि सब कुछ ऑफिशियल स्टॉक जैसा ही लिमिटेड प्रोवाइड करता है, बट यहाँ पे स्टॉक प्लस थोड़ा एडवांस चीज़ें भी देखने को मिलती है। Another face unlock fingerprint working है और सिक्योरिटी का भी ऑप्शन मिलता है जो कि चाइना वाले में हमें नज़र आता था। बाकी यहाँ पे बैटरी के अंदर नया ई भी ऐड हो चुका है जो कि सही है, बट क्लिकेबल नहीं है। ऐप्स के अंदर सेम चीज़ें हैं, एडिशनल में मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट आपको मिल जाता है, प्लस यहाँ पे आपको फ्लोटिंग विंडो, मेमोरी एक्सटेंशन और बाकी क्विक रिप्लाई वगैरह देखने को मिलेगा। स्क्रीन ऑन टाइमिंग देखने को मिलता है, जबकि ग्लोबल में हमें डिजिटल वेलबिंग नजर आता है। साथ ही साथ यहाँ पे तो आपने पहले ही देख लिया कि MIUI का डायलर है, यानी कॉल रिकॉर्डिंग आप कर पाओगे, सामने वाले को पता भी नहीं चलेगा। यहाँ पे हम अपने कैमरे की बात करें तो कैमरा हमारा प्रॉपर काम करता है, जिसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी और स्टॉक वाला कैमरा यूज किया गया है, कोई लाइका वगैरह नहीं है। वहीं पे फाइल मैनेजर की बात करें तो लेटेस्ट वाला यूज किया गया है नया यूआई के साथ, जो कि हमें चाइना वाले में देखने को मिलता था, जो कि प्रॉपर हमारा है जो काम करता है, जिसमें कोई भी मुझे कमी नहीं लगी। कंट्रोल सेंटर में आपको यहाँ पे म्यूजिक प्लेयर का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि आप यूज कर सकते हो, और यह है इसका नोटिफिकेशन एरिया। बाकी अगर हम बात करते हैं यहाँ पे इसके परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट की, तो उससे पहले यहाँ पे आप देखो जो वॉल्यूम कंट्रोल है इसमें एक्स्ट्रा ऑप्शन ऐड किए गए हैं, जिससे आप सिस्टम साउंड को कंट्रोल कर सकते हो विदाउट नोटिफिकेशन और रिंगटोन को चेंज किए हुए। और यहाँ पे मैंने भाई वीडियो टूल बॉक्स इनेबल कर रखा है, जहाँ पे आपको सेम वही डिफॉल्ट फीचर्स देखने को मिलते हैं, जिसमें कोई चेंज नहीं किया गया। वहीं पे अनटू स्कोर काफ़ी हद तक मैं कहूँगा सही है Poco F4 के हिसाब से, क्योंकि प्रोसेसर के हिसाब से काफ़ी डाउन आता है, बट Poco F4 में हमेशा कुछ इसी टाइप का रिजल्ट देखने को मिलता है। गीक बेंच सिंगल काफ़ी है, मल्टी थोड़ा सा डाउन लगा मुझे, थोड़ा और बेटर होना चाहिए था, बट Poco F4 में हमेशा मैक्सिमम ऐसा ही रहता है, कभी कभी किसी रो में बूस्टेड आता है, बट ये मैं कहूँगा कि अच्छा है, कोई ख़राब नहीं है। हंड्रेड पे डालने के बाद यहाँ पे लास्ट में हल्का टोटल देखने को मिलता है और मैक्स गया दो लाख चौहत्तर हज़ार और मिनिमम यहाँ पे गया है दो लाख चौबीस हज़ार, जो कि नॉर्मल बेसिक यूज के लिए परफेक्ट है, कोई कमी नहीं है।
अनदर गेम टर्बो में ऐड करते ही मैक्स जाता है तीन लाख अट्ठाईस हज़ार और मिनिमम जाता है दो लाख पैंतालीस हज़ार, जो कि लास्ट में थ्रोटलिंग देखने को मिलता है। बट गेम टर्बो का परफॉर्मेंस मोड ऑन करते ही यहाँ पे मैक्स गया है तीन लाख तीस हज़ार और मिनिमम गया है यहाँ पे दो लाख सतासी हज़ार, जहाँ पे थ्रोटलिंग आपको देखने को नहीं मिलता, जो कि काफ़ी सही लगा। स्टैंड बाई बैटरी ड्रॉप जो कि 46 के बाद आता है मॉर्निंग में 43, यानी फुल नाइट में ओनली ऑन थ्री परसेंट का बैटरी ड्रॉप है, ज़्यादा नहीं है। फोटो स्टोरेज आपको यहाँ पे अनलॉक मिलता है, जो कि एडवांटेज आपको मिल जाता है फोटो वगैरह वीडियो वगैरह अपलोड करने के। एल वन के सपोर्ट आपको मिलते हैं और डिवाइस सर्टिफाइड यानी सेफ्टी नेट पास है और आपका बैंकिंग ऐप अच्छे से काम कर जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पे आपको देखने को मिलता है वन डे का चेक करने के बाद गीक बेंच के अंदर वही सेम टाइप का रिजल्ट, कोई खास इंप्रूवमेंट यहाँ पे नहीं आता। और ये है चार्जिंग स्पीड जो जो कि 22 मिनट में 54% चार्ज हो जाता है, जो कि प्रॉपर काम करता है, जिसमें मुझे कोई कमी नहीं लगी। और यहाँ पे आपको 90 एफ भी अनलॉक मिलती है, यानी ये एक लौता ऐसा रोम है जो कि काफ़ी स्टेबल रहता है और साथ साथ सारे एडवांस यूजेबल फीचर्स भी आपको प्रोवाइड करता है, जो कि भाई मुझे एक्चुअली में काफ़ी पसंद आया है और मेरे तरफ से तो ये रिकमेंडेड होने वाला है आपके डेली बेसिक यूजेज के लिए भी और थोड़ा बहुत अगर आप गेमिंग करते हो तो उसके लिए भी, क्योंकि सब कुछ यहाँ पे काफ़ी आपको अच्छे खासे लुक में देखने को मिलता है। और यहाँ पे फोल्डर का आपको एक्स एक्स एल वाला भी ऑप्शन देखने को मिलेगा, जो कि आप यहाँ पे है जो यूज कर सकते हो, जिसमें मुझे कोई भी कमी नहीं लगी। और यहाँ पे आप देख सकते हो गेम सेंटर भी रखा गया है, जो कि हमें ऑफिशियल स्टॉक में देखने को मिलता था, बट हाँ यहाँ पे आपको डिसेबल करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो इस रोम को काफ़ी हद तक है जो क्लोज टू स्टॉक जैसा फील देने की कोशिश करी गई है, जो कि देख के अच्छा लगा, क्योंकि यहाँ पे कुछ आपको गूगल सेफ्टी कैलेंडर देखने को मिल जाता है, यहाँ पे मी वीडियो है, यहाँ पे गूगल का असिस्टेंट वगैरह था, गेम सेंटर जो कि ऑफिशियल में ब्लॉटवेयर के रूप में काम करता है वो भी यहाँ पे है, लेकिन हाँ उसे आप डिसेबल कर सकते हो। तो कुछ एडवांटेज मिलता है और कुछ स्टॉक वाला फील भी देता है, बट मर्जी आपकी होगी कि आप इसे डालना चाहते हो या नहीं। इसका डालने का मेथड वही होगा हाइब्रिड वाला, जो कि मैंने आपको यू को दिया था। या तो आप इसे ऑरेंज फॉक्स से फ्लैश कर लो या फिर बैट फाइल रन करके पीसी से इसे इंस्टॉल कर लो एज अ Fastboot के रूप में। दोनों में से कोई मेथड आप फॉलो करके इसे डाल सकते हो, क्योंकि दोनों यहाँ पे प्रॉपर काम करते हैं। और ये देख के मुझे काफ़ी अच्छा लगा कि हर किसी के लिए ये थोड़ा फ्रेंडली हो जाता है इंस्टॉलेशन के टाइम पे, जिसको जो सही लगता है उस तरीके से यहाँ पे इसे डाल सकता है। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह इंटरेस्टिंग अपडेट के साथ। Thanks for watching, bye bye.